हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा nippon India growth fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो nippon India growth fund direct growth है, इसने पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक एनएबी का प्राइस क्या है, ये कितनी स्टार रेटिंग म्यूचुअल फंड है, इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि इसके अंदर कौन-कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड में कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले एक साल, तीन साल, पाँच साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। और लास्ट में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि इसके अंदर हमें अपना इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। यदि आपने ऑलरेडी किया है तो क्या हम लोग एसआईपी और लमसम को कंटिन्यू रखेंगे या फिर इससे अपना पैसा निकाल लेंगे, ये भी जानकारी कंप्लीट इस वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलेगा। यदि आप अभी तक अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट नहीं किया और करना चाहते हैं, आपको नहीं पता कि किस तरीके से ये हम म्यूचुअल फंड में पैसा इन्वेस्ट करते हैं, तो अभी आपको स्क्रीन पे जो नंबर दिख रहा है आप उस पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। ये मेरा पर्सनल नंबर है जिसमें आप कॉल नहीं करेंगे, सिर्फ व्हाट्सएप के द्वारा मैं आपको पूरी तरीके से गाइड करूंगा कि किस तरीके से आप जो है अपना अकाउंट बना करके म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। बात करते हैं इसके पिछले एक साल के रिटर्न के ऊपर में, तो एक साल में जो रिटर्न दिया वो दिया संतावन पॉइंट आठ पाँच परसेंट का रिटर्न है। तीन साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो तीन साल में अट्ठाईस पॉइंट सात नौ परसेंट का रिटर्न है। पाँच साल के रिटर्न के ऊपर बात करते हैं तो पाँच साल में चौबीस पॉइंट सात दो परसेंट का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात करते हैं तो एनुअल रिटर्न है अठारह पॉइंट आठ चार परसेंट का। अगर आपने अभी तक आप स्टॉक में अपना डीमेट अकाउंट ओपन नहीं किया है और ओपन करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने अपना रेफरल लिंक दिया है, तो आप हमारे रेफरल लिंक से यदि अपना आप स्टॉक में डीमेट अकाउंट ओपन करेंगे तो आपको 500 से लेकर के 1000 रुपये तक का कैश बोनस देखने को मिलेगा। इसकी एनएवी की हम लोग बात कर लेते हैं तो आज के डेट में इसका एक एनएवी का प्राइस है पैंतीस सौ छत्तीस रुपया। रेटिंग की बात करते हैं तो ये four star rating mutual fund है। इसमें आप मिनिमम एसआईपी अमाउंट एक सौ रुपये लगा सकते हैं। इसका जो फंड साइज है वो है चौबीस हज़ार चार सौ अस्सी करोड़ का। अब बात करते हैं अगर इस म्यूचुअल फंड में आप पाँच हज़ार रुपया पर मंथ जमा किए होते तो एक साल में आपका पैसा जमा होता साठ हज़ार, आपको मिलता सतहत्तर हज़ार एक सौ इकचालीस रुपया। तीन साल में बात करें तो तीन साल में आपका पैसा जमा होता एक लाख अस्सी हज़ार रुपया, आपको मिलता दो लाख चौरासी हज़ार दो सौ पैंतालीस रुपया। पाँच साल की बात करते हैं तो पाँच साल में आपका पैसा जमा होता तीन लाख रुपया, आपको मिलता छः लाख पचपन हज़ार तीन सौ पचहत्तर रुपया। अब अगर बात करते हैं इस म्यूचुअल फंड के अंदर आप एक बार में एक लाख रुपया का लमसम किया होता है तो एक लाख रुपया आपका एक साल में एक लाख संतावन हज़ार आठ सौ पचास रुपया होता। तीन साल में आपका एक लाख रुपया दो लाख तेरह हज़ार छः सौ बाईस रुपया होता और पाँच साल में आपका एक लाख रुपया तीन लाख एक हज़ार सात सौ तिहत्तर रुपया होता।
अब हम लोग इसकी होल्डिंग की बात करते हैं तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो टोटल 95 स्टॉक लिस्टेड है। अगर हम इसमें टॉप टेन के ऊपर बात करते हैं तो टॉप टेन में पहला नाम आता है power finance corporation of limited financial क्षेत्र में, Cholamandalam financial holding limited financial, Persistent system limited technology, Varun beverages limited consumer staples, Fortis health care limited health care, NTPC limited energy, Supreme industrial limited chemical, Max financial service limited financial, Max health care institute limited health care, the federal bank limited financial क्षेत्र में है। अब इसकी होल्डिंग एनालिसिस को समझते हैं तो इक्विटी पे है अंठानवे पॉइंट छः परसेंट और कैश पे है एक पॉइंट चार परसेंट। अब इस इक्विटी को यदि सेक्टर वाइज देखते हैं तो अदर्स में है सत्ताईस पॉइंट छः, फाइनेंशियल पे बीस पॉइंट दो, सर्विस पे तेरह पॉइंट छः, हेल्थ केयर पे बारह पॉइंट तीन, ऑटोमोबाइल पे दस पॉइंट पाँच, केमिकल पे आठ पॉइंट एक और कैपिटल गुड्स पे है सात पॉइंट आठ परसेंट। इसकी एडवांस रेशियो की बात करते हैं तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो सत्ताईस पॉइंट एक आठ और इसका पीबी रेशियो तीन पॉइंट नौ तीन। मिनिमम INVESTMENT अमाउंट की बात करते हैं, यदि आप फर्स्ट टाइम इसके अंदर INVESTMENT करना चाहते हैं तो मिनिमम लमसम इसमें एक सौ रुपये का सेट किया गया है और मिनिमम एसआईपी भी इसमें एक सौ रुपये का सेट किया गया है। अब यहाँ पे हम लोग रिटर्न एंड रैंकिंग के देखेंगे और यहाँ पे हम लोग देखेंगे और यहीं पे आपको समझ में आएगा कि क्या हमें इस म्यूचुअल फंड में अपना पैसा इन्वेस्ट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। बात करते हैं nippon india growth fund का जो एक साल का रिटर्न है वह संतावन पॉइंट नौ, तीन साल में अट्ठाईस पॉइंट आठ, पाँच साल में चौबीस पॉइंट सात और एनुअल अठारह पॉइंट आठ का है। वहीं इस कैटेगरी एवरेज का यानी कि कैटेगरी इक्विटी मिड कैप यदि आप देख रहे हैं तो इसका एक साल का रिटर्न रहता है बावन पॉइंट सात, तीन साल में तेईस पॉइंट सात, पाँच साल में इक्कीस पॉइंट दो। तो यहाँ पे एक चीज़ क्लियर हो रहा है कि इक्विटी मिड कैप से भी ज़्यादा रिटर्न ये फंड रिटर्न आपको निकाल करके दे रहा है, चाहे बात करें एक साल का, तीन साल का या फिर पाँच साल का। तो यदि आप शॉर्ट टर्म से लॉन्ग टर्म देख रहे हैं इस म्यूचुअल फंड के अंदर तो बिल्कुल सही है, आप इसके अंदर अपना INVESTMENT कर सकते हैं और यदि ऑलरेडी इन्वेस्टेड है तो आप इसको कंटिन्यू रख सकते हैं। इसके आसपास यदि सिमिलर फंड्स की बात करते हैं तो इसके आसपास सिमिलर फंड्स है Quant mid cap fund direct growth, Motilal Oswal mid cap direct growth, H D F C mid cap opportunity direct plan growth, Nippon India growth fund direct growth, S B I Magnum mid cap direct plan growth. तो इसके आसपास इतने सारे इसके सिमिलर फंड्स हैं। अब हम इसकी एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं तो इसका एक्सपेंस रेशियो जीरो पॉइंट आठ दो परसेंट का। एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं, यदि आप अपना इन्वेस्ट किया हुआ पैसा एक महीने के अंदर निकालते हैं तो आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। स्टम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टम्प ड्यूटी है zero point zero zero five percent. अब हम लोग देखते हैं इसकी fund house and investment objects को, तो Nippon India mutual fund total assets में इंडिया पे छह नंबर पे रैंक करता है। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ था तीस जून उन्नीस को। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है चार लाख चालीस हज़ार पाँच सौ सात करोड़ का। अब इसके बारे में थोड़ा सा और देखते हैं हम लोग नॉलेज। तो Nippon India growth fund direct growth ये एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि निप्पॉन इंडिया म्यूचुअल फंड की तरफ से लॉन्च किया गया था। यह म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ है तीस जून उन्नीस सौ पंचानवे को। मनीष गुनवानी अभी इसका करंट फंड मैनेजर है। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है चार लाख चालीस हज़ार पाँच सौ सात करोड़ का और लेटेस्ट एनएवी है पैंतीस सौ छत्तीस रुपया। बात करते हैं Nippon India growth fund direct growth, ये काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। मिनिमम एसआईपी अमाउंट इसमें एक सौ रुपया का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम भी एक सौ रुपया का सेट किया गया है। यदि आप एक महीने के अंदर अपना इन्वेस्ट किया हुआ पैसा निकालते हैं तो आपको एक परसेंट का यहाँ पे एग्जिट लोड देना होगा। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया निप्पॉन इंडिया ग्रोथ फंड के बारे में। फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।